ICAI का ऑफिशियल ANNOUNCEMENT बताएंगे CA foundation December 22 student के लिए, चाहे आप रिपीटर स्टूडेंट हो चाहे आप न्यू स्टूडेंट हो, फर्स्ट टाइम CA foundation का एग्जाम दे रहे हो, आप सारे स्टूडेंट को एग्जाम फॉर्म फिल करने से पहले ये काम करना पड़ेगा। डेट बहुत नियर है, लास्ट डेट, तो प्लीज़ इस लास्ट डेट से पहले आप लोग ये काम कंप्लीट कर लो ताकि आपको एग्जाम फॉर्म फिल करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और रिक्वेस्ट करेंगे इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना जो कि CA फाउंडेशन का एग्जाम दिसंबर 22 में देने वाले हैं उन स्टूडेंट के साथ। ये ऑफिशियल ANNOUNCEMENT है, यहाँ पे देख सकते हो 14 अगस्त 2022 ये लास्ट डेट था CA foundation December 22 में रजिस्ट्रेशन करने का। और रिपीटर स्टूडेंट को रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता, उनको सीधा एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है। बट जो लोग रजिस्ट्रेशन किए हैं और अपना ट्वेल्थ का मार्कशीट अपलोड नहीं किए हैं तो अपलोड करने का आखिरी डेट 10 सितंबर 2022 है। और हाँ, जो लोग CA फाउंडेशन का एग्जाम जून 22 में दिए हैं और वो लोग भी अभी तक अपलोड नहीं किए हैं तो प्लीज़ अपलोड कर दे, 10 सितंबर आखिरी डेट है। कुछ स्टूडेंट के मन में डाउट आएगा, उनको कैसे पता चलेगा कि उनका ट्वेल्थ का मार्कशीट अपलोडेड है या नहीं अपलोडेड है, तो ये डाउट को इसी वीडियो में क्लियर कर दे रहे हैं। आपको सबसे पहले ICAI का ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, उसके बाद सेल्फ सर्विस पोर्टल नजर आएगा, इस पर क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे तो इसमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड से लॉगिन कर लोगे। और अगर लॉगिन करने में प्रॉब्लम हो रहा होगा तो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, फॉरगेट भी कर सकते हो। और अगर इससे भी नहीं होगा तो इसमें लॉगिन कैसे करना, इस टॉपिक पे मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है। ssp portal में कैसे लॉगिन करना, उस वीडियो को देख लेना, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा और उस वीडियो को देखने के बाद आप लॉगिन कर पाओगे। अगर उस वीडियो को देखने के बाद भी आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हो तो प्लीज़ ssp portal वाले से कांटेक्ट करें। और मैंने उसी वीडियो में ssp portal वाले का कॉन्टैक्ट डिटेल बताया है। तो रिक्वेस्ट करेंगे स्टूडेंट से प्लीज़ comment ना करें कि लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, वीडियो को देखे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो अब जैसे ही आप लोग लॉगिन करोगे ssp portal पे, आपके सामने ऐसा डैशबोर्ड शो होगा। उसके बाद स्टूडेंट फंक्शन पे क्लिक करना है। अब ध्यान से सारे स्टूडेंट कुछ बातें कुछ सुन लेना। यहाँ पे प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन के जगह पे एन लिखा हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन इन स्टूडेंट का नहीं है। जिस भी स्टूडेंट को प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन के जगह पे एन लिखा होगा, इसका मतलब ये है कि उनका ट्वेल्थ का मार्कशीट ऑलरेडी UPDATE है, उन स्टूडेंट को ट्वेल्थ का मार्कशीट अपलोड नहीं करना। बट जो लोग लॉगिन करेंगे और प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन के जगह पे वाई लिखा रहेगा तो उन स्टूडेंट को 10 सितंबर 2022 से पहले ssp portal पे UPDATE करना पड़ेगा ट्वेल्थ का मार्कशीट। अब एक और क्वेश्चन आ सकता है, ssp portal पे ट्वेल्थ का मार्कशीट को कैसे UPDATE करना, तो मैंने इस टॉपिक पे ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लो, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। एक और क्वेश्चन आ सकता है, क्या ssp portal पे अपलोड करने के बाद ट्वेल्थ का मार्कशीट, क्या ट्वेल्थ का मार्कशीट ICAI के एग्जाम डिपार्टमेंट को भी सेंड करना पड़ेगा? ध्यान से सुन लेना सारे स्टूडेंट, ट्वेल्थ का मार्कशीट कहीं किसी को सेंड नहीं करना है, सिर्फ ssp portal पे UPDATE करना जिनका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन अभी तक है। एक बार फिर से बोल, ssp portal पे कैसे ट्वेल्थ का मार्कशीट को UPDATE करना, मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अब एक और क्वेश्चन आ सकता है कि वो स्टूडेंट बोलेंगे उनके पास ओरिजिनल ट्वेल्थ का मार्कशीट नहीं है तो वो क्या करेंगे। देखो आईसीएआई तो ऐसा नहीं बोला है कि आपको ट्वेल्थ का ओरिजिनल मार्कशीट ही अपडेट करना है। अगर आप लोगों के पास ओरिजिनल मार्कशीट नहीं है तो इंटरनेट वाला मार्कशीट होगा तो उसी को आपको अपलोड करना है। बट इंटरनेट वाले मार्कशीट पे आप अपने स्कूल प्रिंसिपल का साइन विथ स्टाम्प आपको लेना है, उसके बाद अपलोड करना है, या नहीं तो प्रैक्टिसिंग सीए से साइन करवा करके आपको अपलोड करना है। अगर आप सीए से साइन लोगे तो बोलोगे मेंबरशिप नंबर भी लिखने के लिए विथ स्टाम्प, इसके बाद आपको अपलोड करना पड़ेगा। और जिन स्टूडेंट के पास ओरिजिनल मार्कशीट है तो वो सीधा अपलोड कर सकते हैं, और वैसे डिजी लॉकर जिन स्टूडेंट के पास मार्कशीट है तो वो भी अपलोड कर सकते हो। तो 10 सितंबर से पहले पहले तक जिन भी स्टूडेंट ने ट्वेल्थ का मार्कशीट अभी तक अपलोड नहीं कर रखा है तो प्लीज़ अपलोड कर दीजिए, ताकि एग्जाम फॉर्म फिल करते समय आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और हाँ, अभी तक CA foundation December 22 का एग्जाम डेट और exam form डेट नहीं आया है। जैसे ही आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले अपडेट कर देगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए। और वीडियो भी लाएगा कैसे CA foundation December 22 का एग्जाम फॉर्म फिल करना है। अगर आपको फिर भी कोई एडिशनल डाउट है तो कोशिश करें कि आप मुझसे chartered studies का इंस्टाग्राम पे ही पूछे। इंस्टा पे रिप्लाई करना मेरे लिए थोड़ा सा आसान होता है, because कि मैं ऑडियो मैसेज भी सेंड कर सकता हूँ आप लोगों को। इंस्टा पे सर्च करना है chartered studies, या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।